नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है trishul defence academy के Youtube चैनल पे। बात है 1940 की, जब ईस्ट अफ्रीकन कंट्रीज जैसे sudan, सोमालिया, इथोपिया पे एक्सिस पावर्स अटैक कर रहे थे। ये एक्सिस पावर्स हैं, उस जमाने में हुआ करती थी इटली, जर्मनी, जापान। ये धीरे धीरे अपनी टेरिटरी को बढ़ा रही थी और 1940 में तब भारत ब्रिटिश इंडिया कहलाया जाता था क्योंकि अंग्रेजों की हुकूमत हमारे देश पे थी। अब ब्रिटिश इंडिया को बड़ा, ब्रिटिशर्स को परेशानी होने लग गई कि यार अगर इटली ने अफ्रीका भी कॉन्टिनेंट पे राज कर लिया तो बहुत बड़ा इटली की पावर हो जाएगी, ये एक्सिस पावर्स की जो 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 डोमिनेंस है वो बहुत बढ़ जाएगी। इसको कंट्रोल करने के लिए भारत ने, ब्रिटिश इंडिया के वॉइसरॉय ने अपने कुछ सैनिक भेजे। सैनिक में ब्रिटिशर्स भी थे और हिंदुस्तानी सैनिक भी थे। हिंदुस्तानी सैनिक की fourth and fifth Indian division थी, जिसमें थर्ड बटालियन गढ़वाल राइफल्स के थे। ज़्यादा तादाद में हिंदुस्तानी सोल्जर्स थे। ये हिंदुस्तानी सोल्जर्स एक्सिस पावर्स से लड़े, इटालियन फोर्सेस से, इटली से लड़े, ताकि sudan को, सोमालिया को, इथोपिया को आज़ादी मिल सके। और 1941 में फाइनली जब sudan को इंडिपेंडेंस मिली तो sudan ने पहला काम यह किया कि एक लाख पाउंड्स ब्रिटिश इंडिया के वॉइसरॉय, जो इंडिया के वॉइसरॉय थे लॉर्ड लिनिंगथ्रो, इनको भेंट किया। अब 1941 में ये एक लाख पाउंड्स जब ब्रिटिश इंडिया को मिले थे, ये इसलिए मिले थे क्योंकि third battalion of Garhwal rifles की वजह से sudan को इंडिपेंडेंस मिली। sudan आज भी न्यूज़पेपर्स में, आर्टिकल्स में ये बोलता है कि अगर sudan को इंडिपेंडेंस मिली है तो इंडियन सोल्जर्स की वजह से। इसलिए sudan की नज़र में हिंदुस्तानी आर्मी के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है, हिंदुस्तानी फोर्सेस के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। यही कारण था कि अभी जो sudan में सिविल वॉर है, इंडियन एयरफोर्स के जहाज अंदर तक घुस के हिंदुस्तानी लोगों को ले आया था। बहरहाल वापस वीडियो पे आते हैं। तो एक लाख पाउंड्स जब इंडियन वॉइसरॉय को मिला 1947 में, देश आज़ाद के साथ साथ पार्टीशन भी हुआ, पाकिस्तान बना, इंडिया बना, तो दोनों को पचास पचास हजार पाउंड्स मिले कि आप वॉर मेमोरियल बनाओ। और इंडिया ने sudan block बनाया National Defence Academy में। ये जो sudan block है ये आर्मी की फील्ड गन को रिप्रेजेंट करता है, इसीलिए ये भारत का sudan block का नाम पड़ा Sudan Block, जो National Defence Academy की मेन बिल्डिंग है। डिफेंस एस्पिरेंट्स, आज इस वीडियो में मैं बता रहा था क्या है Sudan Block, National Defence Academy का क्या है Sudan Block. Sudan Block अपने आप में एक हिस्ट्री डिपिक्ट करता है, एक सैक्रिफाइस डिपिक्ट करता है। Sudan Block तक पहुंचना ही बड़ी फक्र की बात है। हर हिंदुस्तानी युवा Sudan Block तक नहीं पहुंच पाता। Sudan Block हिंदुस्तान का सबसे बड़ा वॉर मेमोरियल डिपिक्ट करता है, वो सैक्रिफाइस उस ज़माने में 1940 में, जिसकी वजह से पूरा का पूरा देश आज़ाद हुआ था। डिफेंस एस्पिरेंट्स, हमें फ़ख्र होना चाहिए इंडियन आर्मी पे, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस पे, जिसने अपने आप की कुर्बानी देके एक पूरे देश को आज़ाद किया। सिर्फ एक देश नहीं था, सूडान था, सोमालिया था, इथोपिया था, एरिट्रिया था, ये चार देश थे जिनको इंडिपेंडेंस मिली उन third and fourth Garhwal rifles की वजह से, उस fourth and fifth Indian divisions की वजह से, जो जिसके सैनिक अपने आप को कुर्बान कर गए देश की आज़ादी के लिए। ऐसी सेना का अगर आपको भी पार्ट बनना है, National Defence Academy जैसी प्रेस्टीजियस एकेडमी में पहुंचना है, Sudan Block जैसी जगह पे पहुंचना है, तो डिफेंस एस्पिरेंट्स मेहनत करिए, रिटन की तैयारी करिए, SSB Interviews की तैयारी करिए, Trishul Defence Academy आइए। सन 2003 से retired wing commander Anoop Mehrotra ji, जो अब इस दुनिया में नहीं है, वो खुद एक्स NDA थे। उनका विजन था कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे त्रिशूल से NDA जाएं। शायद यही कारण है कि आज 600 से ज़्यादा अधिकारी National Defence Academy पहुंच गए त्रिशूल से। डिफेंस एस्पिरेंट्स, अगर आपके अंदर भी लगन है, जिद है फौज की, National Defence Academy की वर्दी की, तो आज ही Trishul Defence Academy आइए और अपना सपना पूरा करिए। डिफेंस एस्पिरेंट्स, अगर ये वीडियो पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक ये वीडियो पहुंचाइए और एक लाइक, एक सब्सक्राइब तो बनता है यार।
जहां बनते हैं देश के गौरव। इंडिया का एकमात्र ऐसा कोचिंग इंस्टीट्यूट जहां कैडेट्स को ट्रेन किया जाता है आने वाले डिफेंस एग्जाम के अनुसार। अगर आपका भी सपना है भारतीय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का, तो आज ही ज्वाइन करें Trishul Defence Academy.